स्वर्गी पिता और इश्यू मसी और पविद रात्मा के नाम से आमेन पविद रात्मा मेरे को बल दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर आमेन सुर्गी पिता मैं एक्षु मस्य के नाम से ये प्रातना करता हूँ मेरे को बल दे आपका प्रेचार करने को आमेन प्रेचार सुन लिया वो प्रेचार बन गए और एक्षु मस्य का जैसे काम कर रहे हैं माती छे साथ प्रातना करते समय अन्नी जातियों कि नहीं बक बक न करे क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगे सो तुम उनकी नहीं नए न बने क्योंकि तुमारा पिता तुमारे मांगने से पहिले ही जानता है कि तुमारी क्या क्या अवर सकता है एशू मस्य बोल रहा कि सिर्फ दुसरों आननी जातियों बोले तो दुसरों लोगों के जैसा तुम सिर्फ बखबख मत कर सब ये बखबख आपका परमिश्वर के पास नहीं जाता है क्योंकि एशू मस्य बोल रहा सिर्फ के पिता पहले से जानता है कि आपको क्या कमी है किसकी कमी है क्या मुश्किले है आपके जिवन में और आपके परिवार के जिवन में तो एशू मस्य बोल रहा कि तुमारी क्या-क्या अवश्चेकता है अवश्चेकता है बोले तो आमारी क्या-क्या मांगे है ओ पहलाई सोवर के पिता जानता है बोले तो जो लोग लंबी जो प्रात्ना छोड़ती है तीन बज़े उठकर प्रात्ना करते है दोपर को तीन बज़े करते है मर्यम का प्रात्ना है वो करते है पुरे दिन ज्यादा लोग यह सब प्रात्ना है बोलता है एश्चु मसी की यह प्रात्ना तुमारी मेरा पिता के पास नहीं पहुंचती क्योंकि आप लोग पवित्र नहीं है और आगे बोल रहा कि आठ में बोल रहा कि हर चीज हर इंसान की स्वर की पिता को मालू में इंसान की आच्ची और बुराई और जरूरत हर चीज स्वर की पिता को मालू में तुम मत समझना कि सोर्ग पिता अंजान है ये मेरे बात लेके मेरा ये बिमारी लेके तुम एसा नहीं बोलो कि सोर्ग पिता को मालूम नहीं है तो इसलिए मैं सोर्ग पिता को याद कर रहा हूं सोर्ग पिता को मैं बोल रहा हूं मेरे को चंगा कर तुमको बोलने की कुछ जरूरत भी नहीं है बोलता इशू मसी आठ तुमारी क्या-क्या अवश शेंकता है वो मेरा पिता पहले से जानता है उसको याद दिलवाने को उससे बिक मागने को जरूरत नहीं है बोलता तुम्हें लोग क्यों करते हैं क्योंकि तुम पवित्र नहीं है इसलिए तुम्हारा कामा नहीं होता ये साफ साफ है तुम्हारा कामा क्यों नहीं हो रहा क्योंकि तुम लोग पापी है कैटलिक लोग सब से सब पापी है कौन से Catholic के जिन्दगे में आच्छाई है, चंगा है दिखा दे, तुम्हारे गर में देख, तुम्हारे माँ, बाप, माता, पिता, बाई, बेहन सब को देख, चंगा है किसमे है, सब गोलियां खा रही है, प्रेशर की, डायबेटिक की, हार्ट की, खुन पतला होने की, कोई AIDS की भिमाए है, खा रहे है, ट्रीटमेंट ले रहे है, तो यह काई को हो रहा है जिन्दगी में, Catholic के जिन्दगी में, तुम पवित्र नहीं है, सब कैतरिक नालाइक बन गए, इसलिए बिमार पढ़ने के बाद, प्रात्ना करने को बागते है, कोई बोले, इदर प्रात्ना होती है, उदर प्रात्ना होती है, सब जगे बागते है, कोई बोलता है, ये सांथ देता है, वो सांथ देता है, मारियाम देती है, एक क्रूस देता है, सब जगे बागते है, क्योंकि Catholic नालाइक बन गए, येशु मसे बोल रहा तुमारे पिता को सब तुमारे मुश्किरियां मालूम है लेकिन चंगाई क्यों नहीं मिलती है क्योंकि तुम पवित्र कैटलिक नहीं है इसलिए चंगाई नहीं आती है ऐसा नहीं है कि तुमको परमेशुवर और बोले तो सोर्ग पिता नहीं देता है, ऐसा नहीं है सोर्ग पिता को सब कुछ मालूम है लेकिन तुम लोगों ने सोर्ग पिता को बगा दिया तुमारे जिन्देगी से, निकाल दिया तुम लोग पविद्र नहीं है तुमने पविद्र आत्मा को बगा दिया और तुम्हारे आंदर हजारों हजार शेटान गुसे हुए है कैटलिकों के आंदर दुसरों का बात मैं चड़ता भी नहीं मैं कैटलिक की बात करता हूँ कैटलिक नहीं कुछ होना कि मैं दुसरों को बोल रहा गर के नहीं मेरी हर बात कैटलिक को बोलता मैं बन जाएंगे तो आमको हर कैटलिक को पवित्र बनना ज़रूरी है क्योंकि जो काम आमको एशु मस्री ने बोला कर दे उनका प्रेचार समझा दे कैटलिक लोगों को और आत रखकर बीमारियां दूर कर और सेतान को बगा दे और यह आम करके हर कैटलिक को आमे समझाना मंगता वो भी करने के लिए हर कैटलिक यह सब करना मंगता नहीं तो तुम नाम का कैटलिक है कुछ फाइदे का कैटलिक नहीं है तुम लोग तो आज काज पवित्र बन जा आज तुम ये मेरा ये प्रचार पहली बार सुन रहा है तो मेरा डिस्क्रिप्शन में जा कुर्सी से उट मत इधर बेटे बेटे पवित्र हो जा अगा तुम उठेगा बोलेगा कल हो जाएगा शायद रात को तेरा शेटान बेंड बजाएगा रात को तेरे को जिन्दा मार देगा शेटान तो अभी का अभी पवित्र हो जा कल और परसुन और दस साल बात देखेगा इसा मत बोल शेटान तेरे कभी जान ले रहा है तेरे को कुछ भी मालूम नहीं तो अभी का अभी पवित्र हो जा और ये दोंगीपन सब छोड़ दे ये मार्याम के पाई जाने का इसका बक्ति करने का सांथों की बक्ति करने का मार्याम की बक्ति करने का कुरूज का बक्ति करने का इनको तुम लोग ने बगवान बना दिया सबको ये छोड़ दे क्योंकि एशिव मस्री बोल रहा कि सोर्ग पिता को हर एक बात हर इंसान की मालों है लेकिन चंगाई नहीं आ सकती है क्योंकि हमारे आंदर पवित राक्मा नहीं है, कैटलिकों के आंदर बूत है तो जिदर भूत होता उदर बगवान कैसा आएगा सिर्फ एक चीज रहे सकती है आंदेरा रहेगा नहीं तो पवित्र आत्मा आंदर आने के बाद सिर्फ रोचनी रहेगी कोई एक चीज रहे सकती है तुमने तुमारा जीवन आंदेरा बना दिया तो पवित्र आत्मा और परिमेश्वर का और सोर्गी पिता का इसमें कुछ गलती नहीं और तुम कितने जगा बागो पुरा जिन्दगी बर बागो मरते दम तक बागो तुमारा कुछ भी चंगा होने वाला नहीं है सुन ले बराबर क्यातलिक लोग सुन ले 9 सो तुम इस रिती से प्रातना किया करो अब ये शुमा से ये लोगों को समझा रहा प्रातना कैसा करने का अब ये प्रातना एसा करो हे हमारे पिता तु जो सोर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज आए तेरी इच्चा जैसी सोर्ग में पूरी होती है वैसी पुरुत्वी पर भी हो अमारी दिन बर की रोठी आज हमें दे अभी ये तो हमारे मुँ में ऐसी बाहर आती है ये प्रातना जो एश्यू मसिन आमको समझाया वो हम जट जट में बोलके खतम करते इतना जोर एक्सप्रेस जो गाड़ी होती है वैसा हम लोगे खतम कर देते बोलके लेकिन इसका अर्थ किसी को मालूम ही नहीं आगर ये प्रातना एश्यू मसिन ने बोला एसा कर बोले तो ये छोड़के आम लोग सांतों से प्रातना करने को मारियाम से प्रातना करने को क्रूस से प्रातना करने को किसका ये एशु मस्य का कुछ तीन गंटे का जो प्रात्ना हे वोती है वो करने को सुबब और रात को एशु मस्य आमको बोल रहा है एसा प्रात्ना कर और तुम लोग और कहां निकल गए तो प्रात्ना का अर्थ रहा किदर तुम किसकी बक्त बन गए तुम लोग क्यातलिक लोग किसकी बक्त बन गए आभी एशु मसिल ने आमको यह समझाया यह प्रात्ना यह से प्रात्ना कर तो आमको कुछ भी दिकत नहीं होना मंगता था जिन्दगी में हमारी दिन बर की रोटी आज हमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अप्रादियों की शमा किया है वैसी ही तुम भी अमारे अप्रादों को शमा कर हम पहले नौ और दस में एशु मसिको हम लोग शुक्रिया बोलते है नौ और दस में जो आम मरने के बाद करने वाले है सोर्ग में जाने के बाद वो आम नौ और दस में बोलते है ए हमारे पिता तुम जो सोर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज है कि तेरा राज आये तेरी इच्चा जैसी सोर्ग में में पूरी होती है वैसी पृत्वी में पूरी कर तो आम यह अभी एशु मसी के इच्चा जो सोर्ग में है वो आमको एशु मसी बोल रहा कि इधर भी करने के लिए पृत्वी पे और एप पृत्वी पेर एप इच्चा पृत्वी पे करने के लिए पिता को क्या चाहिए है है हमारे पिता तु जो सोर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए सोर्ग पिता पवित्र है तेरा नाम पवित्र माना जाए यह बात पहली आती है जब यहां प्रातना चालू करते तबी चे पवित्र नाम पिता पवित्र करके आता है आगर तुम पवित्र नहीं है तेरा जिन्दगी बरबाद हो जाएगी प्रातना को तो तुम गोली मार देत प्रातना तो तुम छोड़ी देत तुम आगर पवित्र नहीं है तो तुमको कुछ भी अच्चाई नहीं आएगी बरबादी तेरा नाम पवित्र माना जाए दुसरा दुसरी जगा पे आमको मिलता ये नया करार में देख ले गुगल पे मार के परमेश्वर पवित्र और सत्ति है तो जो लोग प्रातना करते है कोई भी प्रातना ये बोले तो और दुसरा प्रातना कोई भी प्रातना जब करते है एश्व मस्य से और कुछ भी जिवन में आच्चाई देखना चाहाते है तो वो लोग भी प्रातना पवित्र होके सत्ति से सच से प्यार से करना मांगता नहीं तो ये एश्व मस्य ने जो प्रातना जो आमको पड़ाई ये सिखाई ये वो तुम जिन्दगे बर लाकों बार भी बोलो कुछ फाइदे का नहीं अब भी आमने देखा कि तुम बोल बच्चन करके कुछ फाइदा नहीं है तुम कितना भी बोल बच्चन करो उसका कुछ अर्थ नहीं बनता परमेश्वर को क्योंकि तुम अगर बुराई में है तो तुमारा आंदर सेहतान है और सेहतान का की हुई प्रातना है इस्वर को नहीं पहुँचती परमेश्वर को नहीं पहुँचती पिता एस्वर मसिगा उसको नहीं पहुँचता तुमारी जो प्रातना जब तुम कोई भी चोटी सी चोटी भी गल्ती तुमारी जिवन में है तो बूल जाए प्रातना करने को मत कर मैं तुमको सिधा बोल रहा हूँ प्रातना मत कर छोड़ दे ये एश्वर मसिगा भी प्रातना करने को और किसी साथों का मर्याम का सब प्रातना बंद कर दे कुछ पाइदा नहीं जब तक तुम पवितर नहीं बनते तुमारी एक भी प्रातना नहीं सुनाई देगी सोर्ग पिता को तो पहला एश्व मसिग बोल रहा ये मेरे पिता तुम जो सोर्ग में है तेरा नाम पवितर हो जाए तो जो ये प्रातना करता है उसको भी पवितर होना लाजिम जरूरी है नहीं तो ये प्रातना करके कुछ फाइदा नहीं तेरा राज आये तेरी इच्चा जैसी सोर्ग में पूरी होती है वैसी पूत्वी पर भी हो बोले तो क्या जैसी तेरी इच्चा जो सोर्ग में पूरी होती है वेसी मेरी जीवन में भी पूरी कर और पूरी कभी होएगी जब भी तुम पवित्र हो जाएगा तभी नहीं तो भूल जा ये कैतलिक रहेकर और अगर तुम कैतलिक नहीं है तो कैतलिक बनना चाहता है तो कैतलिक बनकर भी कुछ भी फायदा नहीं रहेगा सिर्फ पवित्र होना हर कैटलिक को जरूरी है और पवित्र होना इस पड़ेगा हमारी दिन बर की रोठी आज हमें दे तो लोग भुके क्यों मर रहे विकारी क्यों हो रहे है देशों देश लाच्छारी बिमारी पानी नहीं है कीडे पड़कर मर रहे देखो दुनिया में देखो न्यूत पड़के देखो काना नहीं है देखने को डर लगता है लोगों को सिर्फ हड्डिया नजर आती है तो क्यूं हो रहा है क्योंके तुम वो लोग पवित्र नहीं है और कैटलिक के जिंदगी में भी इसाइच है क्योंकि कैटलिक भी पवित्र नहीं है तो Catholic कोई दुसरा नहीं है हमारे दिन बर की रोटिया आज आमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अपरादियों को शमा किया है वैसा ही तुम भी हमारे अपरादियों को शमा कर एक शो मसे क्या बोल रहाई दर कि हर Catholic अपरादियों को शमा करना मांगता पहला ये पहली चीज़े अपने हर अपरादियों को शमा करना मांगता है कितना भी चोटा अपराद है कितने भी चोटी गलती लोगों ने आपसे की हुई है आपके उपर इलजाम लगाय हुए आपको तंग किया है तो कुछी भी हो जाए चोटी सी चोटी आपका चोटा चीज चूरी किया है आपका बड़ा पुरा मकान ले लिया है करणों का कुछ भी हो जाए बोलता है शूमसी अपरादियों को शमा कर आगर तुम अपरादियों को शमा नहीं करेगा तो आगे बोल चुका है कि वैसी कि तुम भी हमारी अपरादियों को शमा कर जो मेंने, कैटलिक ने जिन्दगी बर जो दुसरों को मुश्किल किया, बुराईं किया, कुछ भी किया, वो तुमारी बक्ष जाएगे, ये तुमारा अपराद शमा हो जाएगा, माफ हो जाएगा कभी जबी कैटलिक दुसरों का माफ करते तबीच, पहला नहीं, सिधा लिखाएगे इदर और अमें परिक्षा में नाला परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज और पराक्रम और महीमा सदा तेरी ही है, आमिन और हमें परिक्षा में नाला परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज और पराक्रम और महीमा सदा तेरी ही है, येशु मसी बोल रहा कि, और हमें परिक्षा में नाला, परंतु बुराई से बचा, अभी तु बुराई से ना बचा, तुम शेटानियत कर रहा है, तो तुमको पवित्र पिता का अच्चाई नहीं आ सकता, तो पवित्र होने को सब को पहला बख्षिना पड़ेगा, और सब से प्यार से संबद रखना पड़ेगा, तब इच, कैतली के जिंदगे में आच्चाई आएगी, और ये करने को एशु मसीगा पिता उतर के निच्चे नहीं आएगा, अभी हर कैतलीक को संत बनना पड़ेगा, कभी एशु मसी बोल रहा के, मेरा बाप तेरे को चंगाई करेगा, मेरा पवित्र बाप, अगर तुम ये मेरी बात मानके, ये मेरा प्रेचार सुनके तुम बुराई से न बचे, तुमको बुराई से कौन बचाएगा, ये बाईबिल तुमको बुराई से बचाएगा और हमें परिक्षा में न ला, परन्तु बुराई से बचा गंदगी लोटंगी सब छोड़केत आपको ये प्रचार से बुराई से सब निकल कर छोड़कर पवितर कैतलिक बनना पड़ेगा तो सब कारे हम लोगों को करना पड़ेगा हम जिन्दगी में जिते है ये दुनिया में जिते है हर कारी आमको करना पड़ेगा और आमको ये परमेश्वर ने आमको ये वचन दिया हुआ है और ये वचन पड़के आमको पवितर बनना पड़ेगा और ये प्रातना नहीं तो ये प्रातना का अर्थ आमको कुछ भी फाइदा नहीं फाइदेका नहीं होएगा आमिन शुक्रिया पवितर आत्मा शुक्रिया एशु मस्री शुक्रिया स्वर्ग्पिता आमिन कल चालू करेंगे अभी बंद करेंगे हैं प्रातना करेंगे सोरगपिता के नामसे पविद्रहत्मा के नामसे आमिन सोरगति falou मैं आपका प्यायरा फूत्र एश्यूमसी के नामसे प्रात्ना करता हूं YouTube live है उसको और उसका पुरा परिवार को और जो लोग यह आगे सुनेंगे उनको सब को यह COVID बिमारी से बचा कर रख सब बिमारी से इनको चंगा कर हर कढ़ी नाएं हर मुश्किले से इनको बाहर निकाल इनका नोकरी बड़ा, पागार बड़ा, पोस्ट बड़ा और नोकरी बचा कर रख और नए जो लोग गरवाले नया काम डूड़ दे हैं उनको अच्चा बड़ा कमपनी में काम दिलवा दे और जो लोगों का नोकरी अभी निकल चुकी है कोवीड बिमारी के वज़े से और कोई भी काराण से उनको वापस अच्चा बड़ा पागार देखें पोजिशन बड़ा के उनका उनको वापस नोकरी पे चड़ा और ये सब चंगाई उनके जीवन में देखें देखने के बाद ये लोग पविद्र बनने को भी आपका मदद उनको दे आपका प्यार उनके साथ रख आमिन